हेलो गाइस तो ये हमारा आज दूसरा इसका लेक्चर है। हम पढ़ रहे हैं LINEAR EQUATION IN TWO VARIABLES, ठीक है। तो आज हम सॉल्यूशन ऑफ LINEAR EQUATIONS पढ़ेंगे, यानी जो भी हमारे पास LINEAR EQUATIONS हैं, ठीक है, उनका सॉल्यूशन हम कैसे निकालते हैं। तो हमने अभी दो तरह की फ़िलहाल जो इक्वेशंस पढ़ी फ़िलहाल, ठीक है। एक तो हमने पढ़ा है वन वेरिएबल, ठीक है, जिसमें सिर्फ एक ही वेरिएबल है, और दूसरी पढ़ी है कि जिसमें दो वेरिएबल्स हैं, ठीक है। पहले हम क्या करेंगे, पहले हम वन वेरिएबल को देखेंगे फिर से एक बार। अगर हम इस वन वेरिएबल को सॉल्व करेंगे, ठीक है, इसको सिंप्लीफाई करेंगे, तो सॉल्व करने पे हमारे पास यानी इस अननोन का एक ही आ, क्या कहते हैं, एक ही वैल्यू आ जाएगा, ठीक है। अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास अननोन जो वेरिएबल है इसका एक ही वैल्यू आ जाएगा, सही बात है। तो और कोई यहाँ पे कोई और वैल्यू नहीं हो सकता है। तो इसका हम जो कंक्लूजन निकाल सकते हैं वो ये है कि जो भी इक्वेशन इन वन वेरिएबल है उसका हमेशा हमेशा एक ही रूट होगा, सही बात है। तो अगर LINEAR EQUATION वन वेरिएबल का एक वो एक रूट है, ठीक है, अब हम देखेंगे कि LINEAR EQUATION IN TWO VARIABLE उसके कितने रूट्स हो सकते हैं, सही बात है। ये हमारे पास एक इक्वेशन है, ठीक है, ये दो वेरिएबल्स हैं, ठीक है। हम इसको देखेंगे कि वैल्यूज़ पुट करेंगे, फिर देखेंगे कितने रूट्स इसमें जो सेटिस्फाई करते हैं, ठीक है। पहले अगर हम देखेंगे, हम x को पुट करेंगे ज़ीरो, ठीक है। अगर हमने x को ज़ीरो पुट किया, ठीक है, तो हम देखेंगे हमारे पास y का कुछ ना कुछ वैल्यू आएगा, सही बात है। अगर हम अब क्या करेंगे काम, y को ज़ीरो पुट करेंगे, तो इसका मतलब है हमारे पास x का कुछ ना कुछ वैल्यू आएगा, ठीक है। तो इसका मतलब है अगर हम कोई भी वैल्यू डालेंगे इसमें, कोई भी वैल्यू डालने पे हमारे पास कोई ना कोई वैल्यू आ रहा है। इसका मतलब है जितना, जितने वैल्यूज आप डालते रहोगे उतने वैल्यूज पे ये इक्वेशन सेटिस्फाई होती चली जाएगी। दैट मीन्स कि जो ये इक्वेशन है, इक्वेशन टू वेरिएबल है, इसके पास यानी इसके बहुत सारे रूट्स होते हैं। यानी अगर LINEAR EQUATION वन वेरिएबल का एक ही रूट है, यानी यूनिक सोल्यूशन है, मगर चूँकि अगर हम ये देखेंगे ये LINEAR EQUATION टू वेरिएबल है तो इसके पास बहुत सारे रूट्स हैं। अगर हम फॉर एग्जांपल और एक एग्जांपल और एक वैल्यू पुट करेंगे, फॉर एग्जांपल हम x को वन पुट कर देंगे, अगर हम x को वन पुट कर देंगे तो हमारे पास y का और कोई वैल्यू आ जाएगा, ठीक है, हम इसको सॉल्व करेंगे, three y is equal to twelve minus two, three y is equal to ten, y is equal to ten by three. ये देखिए कि एक्स के वैल्यू डाल, यानी एक्स अगर को अगर, अगर हम कोई भी वैल्यू एक्स में डाल देंगे, सही बात है, तो हमारे पास y का कुछ और वैल्यू आ रहा है। हमने x क्या पुट किया था, वन किया था, y का क्या आया, टेन बाई थ्री। तो इसका मतलब है ये इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं। यहाँ पे हमारे पास क्या है कि सिक्स कामा ज़ीरो सेटिस्फाई कर रहा है, यहाँ पे ज़ीरो कामा सेटिस्फाई कर रहा है। अगर हम और भी एक दो वैल्यू डाल देंगे, यानी इन्फिनाइट वैल्यू अगर हम डाल देंगे, तो इसका मतलब है ये इक्वेशन सेटिस्फाई चली होती चली जाएगी। तो, तो कंक्लूजन हम ये निकाल सकते हैं कि जो linear equation in two variables होती हैं, इसके इन्फिनाइटली मैनी सॉल्यूशंस होते हैं। ठीक है, तो मैंने एक कंक्लूजन पॉइंट यहाँ पे इंपॉर्टेंट लिखा है, वो याद रखना है कि एक LINEAR EQUATION जो है, ठीक है, उसके क्या है, इन्फिनाइटली मैनी सॉल्यूशंस होती है। यानी जो ये हम वहाँ रूट्स निकली, ये क्या है एक्चुअली, ये इसके सोल्यूशन, यानी इसको सेटिस्फाई कर रहे हैं। सही बात है। अब हमने एक इक्वेशन ली है, ठीक है, दिखने में तो ये लगती है कि ये इक्वेशन इन वन वेरिएबल है, इसका एक ही सोल्यूशन होगा, बट मैंने इससे पहले भी एक लेक्चर में बताया है कि हम इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। सही बात है, हम इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं LINEAR EQUATION टू वेरिएबल में। अगर हम इसको LINEAR EQUATION टू वेरिएबल में रिप्रेजेंट कर सकते हैं तो हम फिर इसके रूट्स एक से ज़्यादा भी दिखा सकते हैं। ठीक है, तो क्या करेंगे, अगर फॉर एग्जांपल हम x को ज़ीरो डाल देंगे, यहाँ पे हमने तो इससे कोई फ़र्क है, हम x को ज़ीरो डाल देंगे, x, x को जब हम ज़ीरो डाल देंगे तो हमारे पास y का वैल्यू कुछ आएगा। ठीक है, ये सॉल्व करना है यहाँ पे, तो y का value minus four by three है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम थ्री वाई, ठीक है, यही इक्वेशन फिर से एक बार लिख लेंगे, ठीक है, तो इस वक्त क्या कर देंगे, इस वक्त हम एक्स को वन पुट कर देंगे, ठीक है, तो three y mine is equal to minus four, y is equal to minus four by three, यानी अगर हम x को क्या करेंगे, वन पुट कर देंगे वैल्यू, क्योंकि ज़ीरो इंटू वन क्या हो गया, ज़ीरो ही हो गया, तो ये वापस आ गया वैल्यू, यानी x को वन डाल देंगे जो भी हम, तो y का यही वैल्यू रहेगा। अगर अगर हम क्या करेंगे काम, हम कोशिश करेंगे, हम अगर y को ज़ीरो डाल देंगे तो इसका मतलब है अगर ये, ये भी ज़ीरो हो गया है तो ये ऑलरेडी ज़ीरो है, तो वो सेटिस्फाई नहीं करेगा। इसीलिए यहाँ पे और एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, आप अगर linear equation in two variables की बात करोगे, अगर आप linear equation in two variables की बात करोगे तो वहाँ पे आपको ज़रूरी दो चीज़ें याद रखनी है कि ए और बी दोनों एक साथ ज़ीरो नहीं होनी चाहिए। ये यहाँ पे जो मैंने एग्जांपल ली है, इस पॉइंट को सेट समझाने के लिए मैंने लिया है कि अगर आप LINEAR EQUATION IN TWO VARIABLES की बात करते हो तो एट ए टाइम यानी सेम टाइम दोनों यानी ए और बी ज़ीरो नहीं होनी चाहिए। सही बात है, तब हम इसको बिल्कुल LINEAR EQUATION बोल ही नहीं सकते, क्योंकि अगर ये भी ज़ीरो है ये भी, तो फिर एक कांस्टेंट टर्म रह गई, ठीक है। तो इसलिए ये ज़रूरी है कि ए और बी को हम ज़ीरो नहीं कह सकते। हाँ, बस यहाँ पे और एक पॉइंट यहाँ पे याद रखना है कि अगर हमें हमारे पास LINEAR EQUATION वन वेरिएबल है तो हम उसको दिखा सकते हैं LINEAR EQUATION टू वेरिएबल में, ठीक है। तो उसके बाद हम वैल्यूज़ पुट करेंगे तो वहाँ पे हमारे पास बहुत सारे वैल्यूज़ आ जाएँगे। सही बात है। इसके बाद हम एक्सरसाइज पे चलेंगे, थोड़े क्वेश्चंस करेंगे इसके, ठीक है। तो पहले ही हमें दिया गया है कि एक क्वेश्चन है, यह है which one of the following options is true, और अगर ट्रू है तो क्यों है। हमारे पास इक्वेशन दी गई है, ठीक है। इक्वेशन क्या है कि y is equal to three x plus five, ये हमारे पास इक्वेशन है। और बताते हैं कि मतलब इनमें से क्या है ट्रू है, यूनिक सोल्यूशन है इसका, ओनली टू सोल्यूशन है, इनफाइनाइट मेनी सोल्यूशन। हम देखेंगे, हम सॉल्व करेंगे, सही है। अगर हम क्या करेंगे काम, अगर हम फॉर एग्जांपल x को ज़ीरो पुट कर देंगे, ठीक है, अब ऐसे ही हम कोई भी वैल्यू डाल सकते हैं। ज़ीरो हम इसलिए डालते हैं क्योंकि ये हमारे लिए एक क्या कह, एक आसान, आसानी करता है बस, और कोई, कोई काम नहीं, ठीक है। आप कोई वन सा ले लो, टू ले लो, थ्री, जो भी आपकी मर्जी आप ले सकते हो। तो हम इसको ले लेंगे three into zero plus five, y is equal to five, y का ये वैल्यू आ गया, ठीक है। अगर हम क्या करेंगे कम, y को ज़ीरो कर देंगे तो zero is equal to three x plus five, जिस तरह हम इक्वेशन सॉल्व करते हैं बस सेम उसी तरह हमें इक्वेशंस को सॉल्व करना है, ठीक है। X is equal to minus five by three, जब हमने x को ज़ीरो डाल दिया, ठीक है, तो y का हमें कुछ वैल्यू आ गया यानी फाइव आया, आ गया, और जब हमने y को ज़ीरो कर दिया, ठीक है, तो x का वैल्यू हमें माइनस फाइव बाई थ्री आ गया। ये हमें फ़िलहाल आ गए दो सोल्यूशन, हमने फ़िलहाल x को ज़ीरो कर दिया फिर y को ज़ीरो, फिलहाल दो सोल्यूशन, तो इसका मतलब है ओनली टू सोल्यूशन, ये तो नहीं हो सकता क्योंकि अगर हम और एक वैल्यू कोई भी डाल देंगे, फॉर एग्जाम्पल वन अगर डाल देंगे, वन इज इक्वल टू थ्री, यानी y को मैंने वन पुट किया, ठीक है, तो three into three x plus five, तो यह गया one minus five is equal to three x, सही है, तो ये minus four by three is equal to x, तो एक्स का वैल्यू यहाँ पे माइनस फोर बाई थ्री आया, तो ये है Minus four by three comma one. तो इसका मतलब है ये नहीं हो सकता ये वाला। और यूनिक सोल्यूशन तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता, ये तो पहले ही आउट हो, हो, होगा, क्योंकि हमने देखा कि दो सोल्यूशन तो इसको ऐसे ही आ रहे हैं, और अगर हम और भी वैल्यू डालते रहेंगे तो ये और वैल्यू देता रहेगा। तो इसका मतलब है इसका ये है। अब बताना कि क्यों है इसकी इन्फिनाइट, क्योंकि ये LINEAR EQUATION है, टू वेरिएबल्स हैं, ठीक है। अगर हम जो भी वैल्यूज डालते रहेंगे तो ये अपना वैल्यू चेंज करता रहेगा, तो इसका मतलब है कि इसके इन्फिनाइटली मैनी सॉल्यूशंस। और, और एक चीज़ याद रखनी है वो ये कि आपके पास ऐसी कोई फंक्शन दी होगी, ठीक है, जो इस साइड के जो वेरिएबल्स हैं उनको आप क्या कहेंगे, डिपेंड, उनको आप इंडिपेंडेंट वेरिएबल कहेंगे, ठीक है।
कि।
और जो ये साइड वाला वेरिएबल होगा या जो भी फंक्शन होगी ये डिपेंडेंट है, ठीक है। ये इंडिपेंडेंट क्यों है, क्योंकि आप कोई भी वैल्यू इस साइड डाल सकते हो, जो भी वैल्यू आप चाहोगे तो डाल सकते हो, इस पर कोई फर्क नहीं। हाँ, जो वैल्यू मगर आप इस साइड डाल दोगे, इस साइड में फर्क पड़ने वाला है। बात समझ आ रही है कि आप जो भी वैल्यू यहाँ पे डाल सकते हो, आपकी अपनी चॉइस है, डाल सकते हो वैल्यू, लेकिन आप जो वैल्यू यहाँ डालोगे उसमें इस पे फ़र्क पड़ेगा, तो इसीलिए इसको हम डिपेंडेंट वेरिएबल कहते हैं और इसको इंडिपेंडेंट। तो आगे बढ़ेंगे, दूसरा क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि write four solutions for each of the following equations. चार सॉल्यूशंस हमें लिखने हैं हर एक इक्वेशन की, ठीक है। Two x plus y is equal to seven, तो ये इक्वेशन दी गई है, इसके हमें चार सॉल्यूशंस लिखने हैं। तो पहले हम x को ज़ीरो पुट कर देंगे, x को हमने जो ही ज़ीरो पुट कर दिया तो y अपना वैल्यू कुछ देगा, ठीक है। तो y का हमें क्या वैल्यू आया, y is equal to seven. तो इसका मतलब हो गया x जब ज़ीरो था तो y कितना आया, सेवन आ गया। इसी तरफ अगर हम अब क्या करेंगे काम, अब y को पुट कर देंगे ज़ीरो, जो ही y को ज़ीरो पुट कर देंगे तो ये two x plus zero is equal to seven आ गया। तो इसका मतलब है two x is equal to seven, x is equal to seven by two. तो इसका मतलब हो गया आपने जब y का वैल्यू ज़ीरो पुट कर दिया तो x का माइ सेवन बाई टू आ गया, ठीक है। ये हो गए फिलहाल दो, अब वन भी डाल सकते हो, टू भी, ठीक है। हम इस बारी टू पुट कर देंगे तो x को हम पुट करेंगे टू, सही बात है। तो ये हो गया two into two plus y is equal to seven, four plus y is equal to seven, y is equal to seven minus four, तो वो हो गया थ्री।
तो इसका मतलब हो गया जब हमने x को टू पुट किया तो y थ्री आ गया। अगर आप आपने ये वैल्यू तो डाल दी, ये इसके पेयर ऑफ एक पेयर निकला सोल्यूशन का, अगर आप ये वैल्यूज़ इसमें वापस पुट कर देंगे, हम देखेंगे क्या ये वाकई इसको सेटिस्फाई, ये सेटिस्फाई करना चाहिए ना, क्योंकि एल एच एस जब आर एच के बराबर होगा तो हम बताएंगे हाँ इसने बिल्कुल इसको सेटिस्फाई कर दिया। तो एक्स के बदले अगर हम टू डाल देंगे, ठीक है, हो गया फोर, और क्या करेंगे यहाँ पे y के बदले थ्री डाल देंगे, तो four plus three is equal to seven, seven is equal to seven exactly बिल्कुल सही है। तो इसका मतलब है ये बिल्कुल सेटिस्फाई कर रहा है, जो भी सोल्यूशन हमने निकाले ये बिल्कुल सही दुरुस्त है। और इसी तरफ आपको और दो पार्ट्स इसमें दिए गए हैं, आप बिल्कुल इसी तरह ज़ीरो पुट कर देंगे, वन टू थ्री जो भी आपकी मर्जी है आप वो वैल्यू डाल सकते हैं। अगर आप एक्स का डाल दोगे तो वाई का आएगा और वाई का डाल दोगे तो एक्स का आएगा। और ये क्वेश्चन भी अभी मैंने बताया कि किस तरह इसको करना है, ठीक है। तो अभी हमने इसको बताया कि ये है x is equal to four y, ये x is equal to four y अगर है तो लास्ट टाइम मैंने एक चीज़ आपको बताया था कि हम इसमें कांस्टेंट ऐड कर सकते हैं, यानी इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, ठीक है। तो x माइनस फोर वाई, ठीक है, प्लस अगर हम इसको ज़ीरो भी लिख लेंगे इज़ इक्वल टू ज़ीरो तो कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, ठीक है। तो फिर हम आप इस हिसाब से देखो, यहाँ ये ज़ीरो यहाँ पे डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अगर आप थोड़ा कंफ्यूज हो, कंफ्यूज होते रहोगे तो थोड़ा पहले पहले होगा तो ज़ीरो आप यहाँ पे डाल सकते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। यहाँ पे x को ज़ीरो डाल दोगे y का वैल्यू आएगा, y को ज़ीरो डाल दोगे x का आएगा। तो इसी तरह ये क्वेश्चन करना है, ठीक है, बाकी सिंपल है। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, थर्ड क्वेश्चन है हमारा। थर्ड क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि आप हमको बताएं, हमें इक्वेशन दी गई है और हमें वहीं से सॉल्यूशंस भी दिए गए हैं, ठीक है, यानी पेयर उनके जो सेटिस्फाई कर रहे हैं रूट्स, हमें बताना है कि क्या वाकई इसमें यानी कौन कौन सा इसको सेटिस्फाई कर रहा है, यानी कौन कौन सा इसका सोल्यूशन है। Check which of the following are solutions of the equations x minus two y is equal to four, equation है यहाँ पे x minus two y is equal to four, ठीक है। तो हम इक्वेशन लेंगे x minus two y is equal to four है, ठीक है। अब पहले हमें दिया गया है कुछ पेयर ऑफ रूट्स दिए गए हैं, ठीक है। तो क्या करना है, x हमें क्या पुट करना है पहले ज़ीरो और y टू, तो पहले देखेंगे x को क्या करेंगे, zero minus two into two is equal to four, ठीक है। तो ये हो गया minus four is equal to four, क्या ये बराबर है? बिल्कुल नहीं है। तो इसका मतलब है पहला पार्ट जो है वो इसको सेटिस्फाई बिल्कुल नहीं है, यानी इसका रूट इसका रूट नहीं है, सही बात है।
इसी तरफ अगर हम इसमें दूसरे पार्ट का है, ठीक है, उसका डाल देंगे तो x को हमें पुट करना है टू, इसी इक्वेशन में डालना है, माइनस टू इंटू ज़ीरो, वाई का कितना है ज़ीरो है, इज इक्वल टू फोर। तो ये है हो गया two minus zero is equal to four, बिल्कुल टू फोर के बराबर बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो इसका मतलब ये भी इसको सेटिस्फाई नहीं कर रहा। इसके बाद हम अगर तीसरे पार्ट पे देखेंगे क्या हो रहा है, हमें पॉइंट कौन सा दिया गया है, फोर कमा ज़ीरो दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे टू कमा ज़ीरो की दिया गया है, तो यहाँ पे फोर कमा ज़ीरो आ गया। अब हमें क्या करना है कि एक्स के बारे में मैंने इससे पहले बताया जो भी पहला पॉइंट है ये एक्स कोऑर्डिनेट है, ये वाई कोऑर्डिनेट है, ठीक है। तो एक्स के बदले हम डाल देंगे अपना वैल्यू फोर, इस वक्त डालना है, माइनस टू इंटू वाई के बदले ज़ीरो is equal to four. तो बिल्कुल four minus zero is equal to four, तो four is equal to four बिल्कुल ये इसको सेटिस्फाई कर रहा है। तो इसका मतलब है ये इसका यानी इसका सोल्यूशन है, इसका रूट है। इस तरफ हमारे पास और दो पार्ट, एक दो पार्ट्स हैं, इनको इनका वैल्यू पुट करके देखना है। यहाँ पे ये प्रॉब्ली पता शायद फोर्टी टू होगा या ये देखना चेक करना, तो बस इस ये x के बदले डाल देना और ये y के बदले, ठीक है। इस तरह ये x के बदले और ये y के बदले। अब लास्ट पार्ट मैं दिखाई देता हूँ कि ये है v पार्ट है, हमें पॉइंट करना है पुट वन कमा वन, ठीक है। तो x के बदले वन डाल दूंगा और टू y के बदले भी वन डाल दूंगा। हमें बताना क्या ये इसके फोर के बराबर है कि नहीं, ठीक है। तो अगर हम देखेंगे वन माइनस टू इज यहाँ पे अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो गया minus one is not equal to four, तो इसका मतलब है ये इसका रूट नहीं, ठीक है। तो ये हो गए कुछ हमने सॉल्यूशंस देखे कि कैसे क्या है। अब लास्ट क्वेश्चन है मैं इसका, इसके बाद थोड़ा सा और बताऊंगा कि क्या करना है। ये बोल रहा है कि हमें find the value of k if x is equal to two y is equal to one is a solution of the equation two x plus three y. ये बता रहा है कि अगर आप x को इतना यानी टू डाल दोगे, y को वन डाल दोगे और ये इस इक्वेशन का सोल्यूशन है, तो आप बताइए कि k का वैल्यू क्या है। यानी इसका मतलब ये इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करना चाहिए। हम इक्वेशन लिखेंगे two x plus three y is equal to k, ठीक है। x के बदले हमें क्या डालना है, टू डालना है, प्लस थ्री के बदले क्या डालना, सॉरी थ्री तो है, y के बदले क्या है one is equal to k, ठीक है। तो इसका मतलब है टू टू ज़ार four plus three is equal to K. इसका मतलब है this implies K is equal to four plus three is equal to seven. तो इसका मतलब है के का वैल्यू कितना होना चाहिए, सेवन होना चाहिए, ठीक है। तो ये हो गए, हम अभी पढ़ रहे हैं कि LINEAR EQUATION यानी टू वेरिएबल, लेकिन हम फिलहाल एक ही इक्वेशन पढ़ते हैं। जब हम थोड़ा आगे जाएँगे तब हम पेयर ऑफ LINEAR EQUATIONS पढ़ेंगे, ठीक है। तो उस वक्त हम फिर इनको ग्राफिकली भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। हम इससे इसके बाद भी जो चैप्टर यानी जो एक्सरसाइज है वो ग्राफिक ग्राफिक रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है। तो ये फ़िलहाल हम एक ही इक्वेशन पढ़ रहे हैं, यानी only one equation, LINEAR EQUATION two variable पढ़ रहे हैं, लेकिन इसमें एक ही है। जब हम हमारे पास पेयर ऑफ LINEAR EQUATION होगा तो उस वक्त थोड़ा और इसमें अच्छी तरह पढ़ना है, सही बात है। A two x plus B two y plus C two is equal to zero, ठीक है। ये पेयर ऑफ LINEAR EQUATIONS हैं, ठीक है। फिर हम इसके रूट्स देखेंगे कि कैसे क्या निकालते हैं। बिल्कुल इसी तरह ये इक्वेशन भी सॉल्व करने हैं, बस सिर्फ फ़र्क यही है कि यहाँ पे हमें अभी एक ही इक्वेशन है, एक इक्वेशन सॉल्व करते हैं, यहाँ पे दो इक्वेशंस हैं, ठीक है। तो इनको हम सॉल्व करेंगे, इसमें हम पढ़ देंगे फिर कंसिस्टेंट इनकंसिस्टेंट, ठीक है, ग्राफिकल अप्रोच और अलजेब्रिक अप्रोच की कैसे इन इक्वेशंस को सॉल्व करते हैं और इनकी क्या एप्लीकेशन है रियल लाइफ में, तो ये हम आगे लेक्चर में पढ़ेंगे। Thank you.